चलिए गाइस एक मिनट के अंदर Agricultural Practices वाले टॉपिक को खत्म कर लेते हैं। बेसिकली सात Agricultural Practices होती है। नंबर वन पर आता है प्रिपरेशन ऑफ द सॉइल। इस स्टेप में किसान अपनी खेत की मिट्टी को लूज करता है और टर्न करता है। इस प्रोसेस को बोला जाता है टिलिंग। उसके बाद जब ये मिट्टी लूज और टर्न हो चुकी है तो वहां पर बीज बोए जाते हैं। इस प्रोसेस को बोला जाता है सोइंग। सोइंग प्रोसेस में हम गुड क्वालिटी के सीड्स लेते हैं। उसके बाद थर्ड स्टेप आता है एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइजर। कुछ सब्सटेंसेस होते हैं जिनको सॉइल में न्यूट्रिएंट्स की फॉर्म में डाला जाता है, उन्हें बोलते हैं मैन्योर और फर्टिलाइजर। उसके बाद आता है स्टेप इरिगेशन। अपनी क्रॉप को रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पर पानी देना ही इरिगेशन होता है। उसके बाद आता है प्रोटेक्शन फ्रॉम द वीड्स। हमारी क्रॉप के अलोंग कुछ ऐसे प्लांट्स उग जाते हैं जिन्हें हम नहीं चाहते कि ये उगे, उन्हें बोलते हैं वीड्स। इन अनडिजायरेबल प्लांट्स को रिमूव करना बहुत ज्यादा जरूरी है। देन जब हमारी क्रॉप मैच्योर हो जाती है, हम अपनी क्रॉप को काट लेते हैं, उसका प्रोडक्ट निकाल लेते हैं, उसे बोलते हैं हार्वेस्टिंग। और फाइनली जो हमारा प्रोडक्ट हमें मिला है उसको हमें स्टोर कर कर रखना है, जिससे इंसेक्ट और पेस्ट उसे खा ना सके। सो आई होप गाइस आपको ये समझ आया होगा। अगर आपको class 8 के साइंस के चैप्टर्स को लर्न करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमारे पेज को जरूर चेक करें।